कि यह व्यूद्टी वेल्कम बैक्टो माइक्रोप टॉक्यूर और यूट्यूब चैनल आएम माशी वंसगीन विट्यूब और आज मैं आपको बताने वाले हूं स्टेनिंग प्रोसेजर ओफ लिविंग और इसम्स यह निकि जो लिविंग सेल्स होती हैं को स्टेन कैसे करते ह होती है पहले इस बारे में हम डिसकस कर लेते हैं ओके तो ये देखिए ये माइक्रोस्कॉपिक स्लाइड है क्या है यह microscopic slide, ठीक है, यह slide हम क्यों use होती है, किसी microorganism को देखने के लिए glass की बनी होती है, तो हम क्या करेंगे, जब भी हमें कोई भी चीज microscope में देखनी होती है, कोई भी living cell, उसके structure को study करना है, उसकी morphology को study करना है, तो हम उसको क्या करते है, microscope में देखते हैं, और उसको क्या करते हैं एक उसकी थिन लेयर लगाते हैं सपोज वो कॉर्क है या कोई भी सेल है उसके एक थिन लेयर बनाएंगे तो वो कहीं बार क्या अज़ता है इतनी ज़्यादा चोटी हो जाती है कि वो में नेग डाय से दिखाई नहीं देती है ठीक है क्या करते है कुछ स्टेंज एड करते हैं जिससे क्या करते हैं जब माइक्रोस्कोप में देखते हैं तो क्या हमें वो कलर्ड देखते हैं तो हमें उनको आइडेंटिफाय करना इजी हो जाता है तो इसलिए ही ये वीडियो मैंने आप सभी के लिए बनाई है जिससे कि हम क्या समझ पाएं simple technique समझ सकें कि कैसे हम staining करते हैं बहुत सारे staining मैंने आपके साथ share भी क्यों ही है simple भी and differential भी तो फिलाल हम इस वीडियो पर आते हैं के बारे हम बाद में discuss करेंगे तो चली देखते हैं सबसे पहले हम categories देख लेते हैं staining की कौन-कौन सी होती है पहले है simple category और दूसरी है differential staining category तो simple staining वह होती है जिसमें क्या करते हैं किसी भी चीज के shape को arrangement को क्या करते हैं देखते हैं किसे bacterial cell देखते हैं तो bacterial cell की कैसे shape है उसकी morphology मतलब है और कैसे वह arrange है suppose वह ऐसे 2-3 से अलपस में test है है ना या फिर single है या streptococcus में arrange है या staphylococcus में range है ऐसे करके हम उनका arrangement देख सकते हैं by the help of simple staining simple staining के जो प्रोसीजर है और मैंने आपको पूरा define किया हुए simple staining मैंने आपको bacteria की करके दिखाए थी crystal violet से safranine पे और methylene blue से और मैंने आपको इसका principle भी अच्छे से बताया था आप वहां से जा करके देख सकते हैं दूसरा और क्या बता सकते हैं यह किस पर बेज़ होते हैं जो simple staining के अगर हम बात करें उसमें थ्री टाइप के stains यूज कर सकते हैं basic stains acidic stain और negative stain जो basic stain होते हैं उनके example है methylene blue जिसे हमने बैक्टिरिया की negative staining की थी sorry simple staining की थी methylene blue crystal violet melachide green basic fusion carbol fusion और separating यह क्या हैं सभी के basic simple stain हैं इनका purpose क्या होता है यह क्या करता है Stain करता है जो stain होते हैं इन पर negative charge होता है क्होंसा Rendative charge होता है ओके ये किस लिए एस тех की साथ साथ जसी की नुकलिक एस हो गया है're कि DNA को कि सोतास पर नेगेटिव चार्ज होताby है 작 sécurité की जू सेल वहल लोती है उस पर नेगेटिव चार्ज होता है तो इसको लगए करती है और इसके वेफ़े से हमें क्या दिखता औरेंजमेंट आपको चीज़ दिख रहे हैं मैंने इसका प्रोसीजर है पूरा की कैसे करते हैं तीनों मैथड से दिखाएं मेथाइलीन ब्लू से क्रिस्टल वालेट से अब हां से जा करके देख सकते हैं नेक्स आता है हमारा एसेडिक स्टेनिंग में का एक्जामपल क्या है जो स्पेसिविक डाइस में यूज़ वह रही होएं इयोसीन एसेट फ्यूजन रोस बैंगल एंड कांग्रो ग्रीन सोरी कॉंग्रो रेड ओके परपस क्या होता है इसका यह स्टेन पोजिटिवली स्टेन करती है बतलब जो स्टेन करती है पोजिटिवली चार्ज मॉली क्यूल उसको और क्या करती है उनके स्रक्चर्चर्स को जैसे की प्रोटीन कुछ फॉज़िव वी चार्ज पोजिटिव करने का काम करीगी और आउटकम कैंट बी आइदर पॉजिटिव और नेगेटिव स्ट यह यह दोनों की दोनों negative stain है Simple by ground को यह क्या जेंट करते हैं लेकिन की बैक्टिरिया क्या करता है लेकिन negative stain रही है लेकिन फिरी आपिध यहां पर देख पा रहे है नहीं चैंदेंक बैक्राइट को कि घुझिय cricket हो जाता है तो क्या light specimen हमें अराम से दिखाई देता है तो यह था हमारा simple staining technique के method और इसके जोन-जोन से हम क्या कर रहे है specific stains use कर रहे है next हम आ जाते हैं अपने किस पर यह जो हमारी इससे पहले वाली slide थी जिसमें बता रहे थे categories of staining दूसरे type की होते हैं differential stain इसमें क्या करते हैं एक से ज्यादा टाइप की stain यूज़ करते हैं दो तीन ठीक है नौर्मली दो stain यूज़ किये जाते हैं जैसी कि differential stain मैंने आपको gram staining करके भी दिखाई हुई है तो यह जो technique है इसके according जो differential stain यूज़ इसमें हम किसी भी cell को same color में क्या करते है stain नहीं करते हैं ठीक है क्योंकि differential stain है तो cell को stain में के बाद जो color दिखाई देगा उसके base पर हम क्या करते हैं categories में divide करते हैं जैसी कि separation into group और visualization के base पर जिस separation into group में कौन सी आगी gram staining होगी जो मैंने करके दिखाई हुए आपको link मिल जाएगा और आप playlist में जाकर के देख सकते हैं staining की बनाई हुई है मैंने microbiology practicals की बनाई हुए उसमें जाकर के देख सकते हैं जो gram staining है उसके according हम जो differential stain है को two categories में categorize करते हैं gram positive and gram negative यह positive हो गए and then gram negative ओके फिर acid fast bacteria भी acid fast bacteria में divide होता है and non acid fast bacteria में divide होता है then visualization की based हम क्या stain करते हैं फ्लैजीला को stainơn कर सकता है capsule को stain कर सकते है spore को stain करते है nuclear जो नुक्लियर पार्ट होता है यानि कि डियने पार्ट होता है उसको भी स्टेन कर सकते हैं इसमें क्या होगा जो यह बात करूं कि फ्लैजिला है यह क्या है मेरी बैक्टीरियल सेल है और इसमें आपर क्या है फ्लैजिला है तो आपको सिर्फ क्या दिखाई देगी यह जो फ् ठीक है क्या है बस e की साइड में कहीं बैंक्या होसकती है विसाइड में प्रेज़न्ट होसकती है तो यह क्या होती है बैक्टीरिय की या फिर उसके arrangement पर फ्लैजिला रेंजमेंट पर डिपेंड करता है इसके अक्टेग्स कर सकता है अगर आप उसका वीडियो देखना चाहते हैं तो आप मुझे बताईए और उसका वीडियो भी जल्दी बनाऊंगी नेक्स रता है capsule stain अगर हम capsule की बात करें तो bacteria की जो cell होती है उसमें plasma membrane cell wall and then उसके उपर एक structure मिलता है सब भी में नहीं मिलता है कुछ bacteria में जिसे हम कहते है capsule तो हम इसके coding bacteria को categorize कर सकते है capsulated bacteria and non capsulated bacteria तो जब हमारा capsule क्या हो जाता है स्टेन हो जाता है तो इसको रहाम से देख सकते हैं तो यह वाली जो staining technique है वो bacteria के capsule को stain करने का काम करती है next आता है spore staining spore staining में क्या होता है यह bacterial cell है तो इसके अंदर क्या होता है कभी कभी जब हम कहें कि extreme condition हैंगी तो bacteria structure भी अर करता है जिसे हम कहते है endospore थीक है तो इस condition में क्या होता है हमें जो बहार वाला portion होता है bacteria का वो तो अलग color से दिखाई देगा और जो यह अंदर वाला portion है वो अलग color से दिखाई देता है तो जिसे हम identify कर पकते हैं कि bacteria spore bearing है है नोन स्पोर भीयरीमनेक्ट होता हैं न्यूप्लियर स्टेहने लिजिव दिखाई देता है तो यह सुझाएगा निशिक हो जाएंगा उप जे भार वाली सेल है यह बिलकुल सेपरेट्ड दिखती है पता चल जाता है कि यह जो nucleoid है इसका यांके DNA है उसको हम अलग से देख सकते हैं ठीक है तो यह था हमारा कौन सा last method जिसमें हमने क्या देखा nuclear staining तो यह थी हमारी सभी categories staining की जिसमें हमने देखा simple staining differential staining simple staining एक stain से stain हो रही थी मतलब सिर्फ एक ही type के stain का यूज करते हैं लेकिन differential staining में हम एक से ज्यादा stains का यूज करते हैं तो यह था हमारा चोटा सा video staining technique आई होग यह वीडियो आपके लिए helpful रहा होगा आज मेरे पास time थोड़ा कम था इसलिए मैंने क्या किया आप लोगों के लिए हेंच से चार्ट बनाया तो हो सकता है उपको थोड़ा problem हुई इसके वेश से ओके सो आज के वीडियो में बस इतना ही आई हो कि यह वीडियो आपको पसंद आगा इस वीडियो देन हिट like बटन and also don't forget to share it with your friends and also subscribe this channel and hit bell icon और अगर आपकी अभी भी कोई query है तो you can clear it in comment section thanks for watching